रिक के बाद स्वागत है आपका हम आपको बता रहे थे कि सिक्षाक जो हैं दशहरा में थोड़े नाराज थे किनी कारणों से लेकिन अब उनकी नाराजगी संभवता दूर करने की कोशिश सरकार की उरसे की जा रही है एक बड़ी घोशना की गई है और सिक्षा मंतरी ने प् रही है और सब्सक्राइब करें करें कुछ जब को छोड़कर सब करें कि बहुत कम रहे हैं उसमें कुछ रूपियां थी क्योंकि जो एक पैमाने पर सब कुछ किया गया उसके बाद हाई कोट का आदेश हो हुआ कुछ सुप्रीम कोर्ट में मैटर सब जीर लीस है तो अब त कि रस्त किया गया तो फिर वापस उसमें जाने में रूपी नहीं रह जाए क्योंकि फिर कोई कोट जाएगा इस वज़े दिक्कत परी और सब लोग उसको टेन री ट्रेन करना पड़ा फिदी एक्जामनी इस वज़े से अब उनसे बात करनी पड़ेगे लेकिन हम कोशिश करें लोग अपना इसमें प्रेटिशन दे सकते हैं एक समय सीमा हम लोग निर्धारित करेंगे और एडुकेशन डिपार्टमेंट के पोर्टल पर उसको अपलोड करेंगे और हम लोग उसमें उन लोगों को दस आप्शन देंगे सिप्चकों को दस आप्शन देंगे काफी आप्शन देंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, आट, नो, दस options रहेंगे उनके पास और यथा संभाव हम लोगों ने कोशिश किया है कि जो सिक्षक हैं अपने ही जिले में रहें पहली बात तो यह है कि अपने ही जिले में रहें ताकि उनकों सिवधा हो अपने ही जिले में चले तो दशहरा में ये खुश ख़बरी आई है कि ट्रांसफर पोस्टिंग में दस विकल्प दिये जाएंगे लेकिन सिक्षक अभियार्थियों के इंतजार के लम्हें लंबे होने वाले हैं ये हमारे सहयोगी प्रीतम के सवाल के जवाब में मंत्री महोदै ने काई वरीतम सीधे इनसे बातचीत करते हैं प्रीतम पहले दशारा गिफ्ट की बात कर लेते हैं फिर जो इंतजार के लंबे होंगे उस पर भी आपसे बातचीत करेंगे ये किस तरह से गिफ्ट माना जाए कियोंकि सिक्षक पहले भी कहा रहे थे कि सरकार हमाएं ठग रही है दिखिए एक तरके से देखने का अपना नजरिया होता है हम मान सकते हैं कि विभाग ने अपनी तरफ से ये गिफ्ट दिया है अचुकि दुरगाया पुजा चल रहा है नमराती चल रही है और काफी दिनों से इसकी चर्चा हो रही थी तो आज सॉट नोटिस पर सिक्षामंतर ने एक प्रस कांफेंस की और उनने बता दिया कि कि इस तरह के से आपका ट्रांसफर पोस्टिंग होगा इसके लिए पोर्टल लांच किया जाएगा और जो भी सिक्षक है उनको एक प्रयाप्त समय दिया जाएग क्यों सक्षक हो ठ कहारेगा अपने ट्रांसफर पोस्टिंग प्रस कांफर कड़कर के लिए और जो नाथ बत जाएंगे उसको इसमें समय सवाल लिया उन्होंने जवाब भी दिया सबसे बड़ा सवाल है कि बिहार में 2005 में मुख्यत्री नितिश्क्वार बने और 2006 से नियोजी सिक्षकों की नियुक्ति शुरूवी ठीक है अब सवाल यह अब सबस्क्राइब दोनों के वेतनमान को एक मानती है क्या विवाग ऐसा मानता है जब इनका ट्रांसफर होगा जब इनका वेतनमान बढ़ेगा जब इनका इंसेन्टी बढ़ेगी और जब सल्लाना प्रोसन होगा वह प्रोस्चि के मुकावले बहतर प्रोस्चियाइ लेकिन आज ने जैसा जवाब दिया है उसका निचोड़ यह है कि नियोजिस सिक्षों की आस पूरी नहीं होने वाली है ट्रांसपर पोस्टिंग वितनमान में BPSC पास सिक्षों को प्रियाइटी मिलेगी उनके 10 साल के अनुभव को सिक्षा व्याग कोई कांट नहीं कर रहा है वो कांट होगा सिक्षमता प्रिक्षा जो नोंने पास की है उसके बास की तारिकों से उनका अनुभव, उनका पोस्टिंग, उनका ट्रांसपर कांट होगा लेकिन जो सिक्षक अभेयरती है तीसरे चरण का परिक्षा देने के भाद अपरिणाम का इंतजार कर रहे है और इंतजार दो महीने पहले से कर रहे हैं चर्चा बहुत जोर से थी कि बीपीसी रिजल्ट जारी कर देगी क्योंकि पहले के दो रिजल्ट बहुत कम अंतराल पर आगा इसे इंतियार के लिए कुछ हद तक मीडिया कर वी जिम्यदार हैं जो सरकार जो बीपीसी से हर बात पर पूछने लगते हैं कि भया रिजल्ट कव आना बाकि एक बार रोस्ट आजाएगा तो मैं फिर मैंने पूछे कि रिजल्ट कब तक आएगा तो क्या दिसंबर क्या आप दिवाली दुर्गा बजाओ तो कट्व ने के कयार पर है क्या दिवाली तो चुप हो गए मैंने का छट तो देखते है यानि इसका रती हुआ कि यह अब जो रियल्ट है छट जो है वो दस नॉम्बर या 11 नॉम्बर के है यह रियल्ट अब उसके आसपास आएगा याने इंतिजार लंबा खीचेगा और इसके हिसाब से जो टियारी फोर है उसके लोगोंने सवाल पूछे दोंने का पले वाट टियारी 3 क्लियर होने सब्सक्राइब कर एक कंफुजन किस्थी पैदा हुई और तमाम तरिके से बात रूस्टर क्लियर तक पहुंच गई और सरकार समय बार प्रवंदन में यह 13 14 जी बार से पर होई थे तो सरकार के पास हम तो हम तो पहले आपता को देखेंगे या पहले ट्रासफर